नमस्कार साथियों, एक बार पुनः आप सभी का दर्पण सिविल सर्विसेज के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। जैसा कि ये इकोनॉमी की लेक्चर सीरीज चल रही है, जिसमें हमने कल जो लेक्चर डिस्कस किया था, कल के लेक्चर में जो हमने कंटेंट डिस्कस किया था वो था पूरा मेक इन इंडिया कार्यक्रम, ठीक है। मतलब हम औद्योगिकरण के लिए सरकार क्या प्रयास कर रही है, इस संबंध में हमने पूरी चर्चा की थी, ठीक है। सरकार के प्रयासों के तहत जो पहला कार्यक्रम आया था वो था मेक इन इंडिया, जिसके बारे में हमने विस्तार से चर्चा की थी कि उसके लक्ष्य क्या है, उद्देश्य क्या है, नोडल एजेंसी क्या है, इस संबंध में और क्या सरकार प्रयास कर रही है, मतलब कि मेक इन इंडिया को बढ़ाने के लिए सरकार क्या प्रयास कर रही है, उस संबंध में हमने काफ़ी सारी चीज़ें देखी थी और उसमें क्या सफलता प्राप्त हुई इसको देखा था। आज के लेक्चर में जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो मेक इन इंडिया को ही कंटिन्यू करेंगे, जिसमें हम मेक इन इंडिया के समक्ष क्या-क्या चुनौतियां हैं इसके बारे में देखेंगे और फिर आगे के टॉपिक्स में हम बढ़ेंगे, जिसमें सरकार के अन्य प्रयास, औद्योगिकरण के लिए एक प्रयास तो क्या होगा मेक इन इंडिया, उसके अलावा कुछ अन्य प्रयास भी हैं उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। नई औद्योगिक नीति क्या है, नई रक्षा खरीद नीति क्या है, इन सब के बारे में चर्चा करेंगे। आज के टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले आपके ऊपर, ऊपर प्रश्न में चलते हैं जो आपको कल प्रश्न दिया गया था आंसर राइटिंग के लिए। प्रश्न था आपका कि सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योगों की समस्याओं को निरूपित कीजिए। निरूपित कीजिए मतलब क्या होता है, उल्लेख कीजिए, ठीक है। निरूपित कीजिए मतलब उल्लेख कीजिए। आंसर राइटिंग में कुछ शब्द आते रहते हैं, आपको उन शब्दों का मतलब पता होना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। एक शब्द आता है आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए, ठीक है। आलोचनात्मक मूल्यांकन का मतलब क्या होता है, या आपको पक्ष विपक्ष के साथ साथ क्या बताना है, तर्क भी देना है, वितर्क भी देना है, एक तरीके से सभी पक्षों को कवर करते हुए, और उसमें निष्कर्ष के तौर पर अपना मत भी देना है, ठीक है। ये चीज़ बताई जाती है। दूसरा आता है परीक्षण कीजिए, तो आप एनालाइज करना है चीज़ों को, ठीक है। एनालाइज करना मतलब उसके तर्कों, उसके, उसको तर्कों के आधार पे क्या करना है, सिद्ध करने का प्रयास करना है। एक कहीं कभी कभी शब्द लिखा रहता है अंतर बताइए, और एक जगह लिखा रहता है तुलना कीजिए। अंतर बताइए और तुलना कीजिए। तो देखिए अंतर बताने का मतलब क्या होता है कि आपको सिर्फ वहाँ पे क्या बताना है, असमानताएं बतानी है, ठीक है। अगर अंतर बताने, बताने का पूछा जा रहा है, बोलता है आप वैदिक सभ्यता और सिंधु घाटी सभ्यता में अंतर बताइए, तो आपको सिर्फ क्या बताना, बताना असमानताएं बतानी है। अगर पर वहीं पे शब्द का प्रयोग किया गया है तुलना कीजिए, वैदिक सभ्यता और सिंधु घाटी सभ्यता में तुलना कीजिए, तो इसका मतलब क्या है कि आपको समानता भी बतानी है और असमानता भी बतानी है, ठीक है। तो ऐसे जो शब्द आते हैं उन शब्दों का महत्व मतलब पता होना चाहिए, तभी आप आंसर राइटिंग अच्छे तरीके से कर पाएंगे। आंसर राइटिंग अच्छे तरीके से करने का मतलब है कि आप जो प्रश्न की मांग है उसको पूर्ण कर पाएंगे वहाँ पर। वरना क्या है कि आपसे सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योगों की समस्याओं को पूछा हुआ है, निरूपित करने का, परीक्षण करने का, आलोचना करने का, और आप सिर्फ सार्वजनिक क्षेत्र वगैरह बता के आ जाएंगे, ठीक है। फिर आप उसमें ये उम्मीद नहीं कर सकते हैं कि आपको वहाँ पे पूरी मार्किंग हो जाएगी। एक तरीके पूरी मार्किंग का मतलब क्या है, जो औसत से बेहतर मार्किंग होती है वो होगी, ठीक है। चलते हैं आपके प्रश्न में आज के, इसका क्या मॉडल आंसर होगा। प्रश्न था आपका कि उद्योगों की समस्याओं को निरूपित करना है, तो सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग क्या होते हैं, तो ऐसे उद्योग, सबसे पहले इसी को समझ लेते हैं। तो ऐसे उद्योग क्या होते हैं, ऐसे उद्योग सार्वजनिक उद्योग कहलाते हैं जिसमें सरकार की जो भागीदारी है वो 50% से क्या होती है, अधिक होती है, ठीक है। 50% से अधिक होती है सरकार की भागीदारी, ये सार्वजनिक क्षेत्र की भागीदारी, ठीक है।
इसमें क्या क्या समस्याएं उनको देखते हैं। तो पहली समस्या क्या, प्रबंधन से संबंधित समस्या है। अब प्रबंधन में क्या है, जो प्रबंधक बोर्ड होता है, मैनेजमेंट बोर्ड होता है, उसकी कोई समयावधि नहीं होती है, उनको कब रखा जाएगा, कब निकाल दिया जाएगा, इसकी कोई टाइम पीरियड नहीं होता है, ठीक है, निरंतर सेवावधि नहीं होती है। तो सीधी सी बात है, निर्णय लेने में कहीं ना कहीं क्या जाएगी, प्रॉब्लम जाएगी। दूसरा, राजनैतिक विचारधारा एवं वर्तमान प्रबंधकीय व्यवहार में टकराव होना, ठीक है। यहाँ अब यहाँ पे क्या होता है, जो मैनेजमेंट बोर्ड होता है उसमें क्या है, पॉलिटिकल नॉन पॉलिटिकल सभी तरह के लोग शामिल हो जाते हैं। इससे क्या होता है, प्रबंधकीय व्यवहार में समस्या जाती है, प्रबंधक कार्य अच्छे से नहीं हो पाता है। तो ये क्या हो गया, राजनीतिक हस्तक्षेप बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तीसरा है आपका कि उत्पादन क्षमता का अल्प प्रयोग होना एवं इसके बड़े पैमाने पर मितव्यताओं का लाभ ना मिलना, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, जो उद्योग है उसकी उत्पादन क्षमता जो होती है उसका पूर्ण दोहन नहीं किया जाता है, उसका पूर्ण प्रयोग नहीं किया जाता है। इस पूर्ण दोहन प्रयोग न करने की वजह से क्या होता है, जो वहाँ पे संसाधन है उनका बड़े स्तर पे क्या हो रहा है, नुकसान हो रहा है, हम पूरा लाभ उनका नहीं उठा पा रहे हैं, तो ये समस्या जाती है। अगला है कि परियोजना के लिए अनुपयुक्त स्थान का चयन किया जाता है। परियोजना के लिए अनुपयुक्त स्थान का चयन करने में ही क्या हो जाता है, पहली समस्या वही हो गई कि आपका वहाँ पे क्या हो रहा है, पूंजी बर्बाद हो रही है, ठीक है। दूसरा, लागत अनुमान एवं वास्तविक व्यय के मध्य अधिक अंतर होता है। अब यहाँ पे समझिए, थोड़ा सा हम समझते हैं। पहला क्या हो गया, अनु, अनुपयुक्त स्थान। अब समझिए कि हमारे देश में उद्योगों के उद्योगों को स्थापित करने में एक बहुत बड़ी समस्या ये रखी, एक वो किया गया, दिक्कत ये आई कि जब उद्योग स्थापित करना चालू किया गया, प्रथम पंचवर्षीय योजना, फिर खास करके द्वितीय पंचवर्षीय योजना में जब ये सब काम चालू हुआ, तो उद्योगों को ऐसी जगहों पर स्थापित किया गया जहाँ पे विकास विकास बिल्कुल नहीं होता था, ठीक है, मतलब पिछड़े क्षेत्रों में स्थापित किया गया। जैसे क्या हुआ, भिलाई का स्टील प्लांट लगा दिया, राउरकेला में कुछ लगा दिया, ये सब बहुत पिछड़े क्षेत्र थे, आदिवासी क्षेत्र थे, आपने यहाँ पे लगा दिया। अब यहाँ पे लगाना सरकार का उद्देश्य क्या था कि यहाँ पे हम उद्योग लगाएंगे तो ये क्षेत्र विकसित हो जाएंगे, पर वहाँ समस्या क्या आई कि वहाँ पे जो अवसंरचना, सहायक अवसंरचना होती है उसका विकास नहीं था। सहायक अवसंरचना क्या होती है उद्योगों के लिए, परिवहन सेवाएं हो, ऊर्जा सेवाएं हो, ये सब चीज़ें वहाँ पे उपलब्ध हो, ठीक है। और आसपास की जो अन्य सहायक सामाजिक आर्थिक वो होती हैं, अवसंरचना होती है, वो भी उपलब्ध हो, पर ये सब चीज़ें थी नहीं। तो ये क्या हुआ, अनुपयुक्त स्थान का चयन किया गया, ठीक है। अब वहाँ पे कोयला चाहिए, पर कोयला आप ऑलरेडी 500 किलोमीटर दूर से लेके वहाँ पे ढो के लेके पहुँच रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, इन सब चीज़ों का ध्यान नहीं रखा गया, पहला पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या हुआ, लागत अनुमान और वास्तविक आय के बीच अंतर रहता है। अब मान लो सरकार ने क्या किया, कोई भी कोई भी उद्योग प्लांट लगाने से, मध्य प्रदेश में भोपाल का वो लगाना था, प्लांट लगाना था, भेल का, है ना, बीएचईएल का लगाना था, उसके लिए सरकार ने बजट में क्या घोषणा की कि 100 करोड़ रुपए में ये प्लांट हम स्थापित करेंगे। उदाहरण के लिए हम डिस्कस कर रहे हैं कि 100 करोड़ रुपए में हम प्लांट डिस्कस लगाएंगे। पर इस प्लांट को जब फाइनल बने बन के तैयार हुआ, ये उद्योग फाइनल लग गया दो साल चार साल बाद जब भी, तो उसकी कीमत कितनी हो चुकी है, पूरी जो लागत मूल्य अब तक निकल चुका वो कितना है, दो सौ करोड़ रुपए निकला, ठीक है। मतलब आप सौ करोड़ रुपए क्या कर दिए, एक्स्ट्रा खर्च कर दिए। ये कैसे हुआ, तो यहाँ पे क्या होता है, कई सारी चीज़ों का इन्वॉल्वमेंट होता है। एक तो प्रोजेक्ट में देरी हो गई, दूसरा भ्रष्टाचार हो गया, ये सब चीज़ों की वजह से क्या होता है, लाल फीताशाही की वजह से देर हो गया, ठीक है, इन्वायरमेंटल जो कंसर्न होते हैं उनकी वजह से देरी हो गई, इन सब चीज़ों की वजह से क्या होता है वहाँ पे देर होती है। और साथ ही परियोजना निर्माण में निर्धारित समय से अधिक समय लगता है, वही पॉइंट हो गया। जैसे अब यहाँ पे एक प्रोजेक्ट डिस्कस करते हैं हम थोड़ा सा सामान्य तौर पर, सरदार वल्लभ भाई पटेल परियोजना जो चली हमारी अभी 2017 में उसका उद्घाटन हो, 2017-18 में उद्घाटन किया गया नरेंद्र मोदी सरकार द्वारा, ठीक है। वो परियोजना कब कब शिलान्यास किसने किया था? नेहरू जी की सरकार में किया गया था इकसठ, साठ इकसठ के दौर में, ठीक है। तो साठ इकसठ के दौर में एक परियोजना का आप यहाँ शिलान्यास होता है, सोचिए 1960 के दौर में, और वो परियोजना 2017-18 में क्या होती है, फाइनली चालू हो पाती है। सोचिए उसका लागत अनुमान उस समय क्या लगाया गया रहा होगा, ठीक है, उस परियोजना का लागत अनुमान क्या लगाया गया होगा और वास्तविक व्यय कितना हुआ होगा, ठीक है। उस परियोजना का लागत अनुमान ज़्यादा से ज़्यादा पाँच करोड़ दस करोड़ रुपए लगा होगा। यहाँ पर, यहाँ पे जब फाइनली वो बन के तैयार हुआ तो उसमें हज़ारों करोड़ रुपए खर्च हो चुके थे, ठीक है। तो वास्तविक व्यय बहुत ज़्यादा हुआ और ये समय की बर्बादी अलग बात हो गई। इसके अलावा क्या है, परियोजना के लिए उपयुक्त तकनीक का नहीं होना। हमारे यहाँ पे तकनीक की कमी है, हम तकनीक हस्तांतरित भी नहीं कर पा रहे हैं और तकनीक विकसित भी नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए क्या है, हम संसाधनों का दोहन नहीं कर पाते हैं, ठीक है। इसके अलावा क्या है, सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों में आवश्यकता से अधिक श्रमिक नियोजित कर लिए जाते हैं। और जैसे हाल वगैरह कंपनियां, ठीक है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड हो गई, इनका यहाँ उत्पादन क्या होता है, शून्य है। हाल जैसी कंपनियों में उत्पादन क्या है, शून्य है, पर यहाँ श्रमिक क्या है, बहुत ज़्यादा है। खास पूरा डिफेंस सेक्टर ऐसे ही चल रहा है, यहाँ पे श्रमिक बहुत ज़्यादा है पर उत्पादन क्या है, शून्य है। इसी कारण सरकार ने क्या कर दिया, जितनी भी डिफेंस सेक्टर की यूनिट थी उन सबको प्राइवेटाइज कर दिया गया सरकार के द्वारा, ठीक है। यहाँ पे जो कर्मचारी संगठन थे उन सबको समाप्त कर दिया गया। अब सरकार क्या कर रही है, इस तरीके यहाँ पे उत्पादन बढ़ाने का प्रयास कर रही है। यहाँ पे एक उदाहरण समझते हैं हम, हाल का ही समझते हैं कि हाल को एक प्रोजेक्ट दिया गया, हाल को एक प्रोजेक्ट मिला, कौन सा प्रोजेक्ट था वो, फाइटर प्लेन बनाने का, ठीक है। वो फाइटर प्लेन कौन सा था आपका, तेजस। कौन सा फाइटर प्लेन था जो अभी फाइनली बाजार में आने वाला है, अब खैर फाइनल प्रोडक्ट उसका फाइनल मॉडल तैयार हो गया है, मॉड्यूल तेजस, ठीक है। तेजस जो प्रोजेक्ट है वो हाल के पास कब गया था, अस्सी के दशक में गया था, उस समय उसकी आवश्यकता समझ में आई थी, ठीक है। उस दशक में गया वो प्रोजेक्ट और आज की तारीख में अस्सी मतलब उधर के बीस साल और इधर के बीस साल, लगभग पैंतीस से चालीस साल बाद वो प्रोजेक्ट फाइनली अब जा कर के तैयार हो पाया है। मतलब इतना बड़ा उद्योग है, सरकार की वो मिनी उसमें नवरत्न कंपनी में आता है, उसके बाद भी ये हालात हैं, ठीक है। तो वहाँ पे क्या है, श्रमिक बहुत ज़्यादा है, उत्पादन क्षमता उनकी क्या है, निम्न है। इसके अलावा क्या है, नीति निर्माण में राजनीतिक हस्तक्षेप बहुत ज़्यादा है। वही चीज़ हमारा जो यहाँ पे सातवां पॉइंट है वही हमारा दूसरा पॉइंट भी था लगभग लगभग, कि राजनीतिक हस्तक्षेप बहुत ज़्यादा होने से क्या होता है, प्रबंधकीय व्यवहार में अकुशलता आती है, टकराव आता है, ठीक है। तो ये क्या था पूरा आपका सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योगों में विद्यमान समस्याएं थी। अब चलते हैं हम के हमारे आज के टॉपिक में। आज का टॉपिक हमारा पिछले लेक्चर का कंटिन्यूएशन है। अगर आप इस लेक्चर को अभी देख रहे हैं तो पहले पिछले लेक्चर को देख लें, उसके बाद इसमें आएँ। ये है हमारा मेक इन इंडिया के समक्ष क्या चुनौतियाँ हैं।
ठीक है, पहली चुनौती क्या है? सेल कंपनियाँ की। सेल कंपनियाँ क्या होती हैं? तो ऐसी कंपनियाँ जो फर्जी नाम, फेक फे, फेक नामों के आधार पे दूसरे देशों में खोली जा रही हैं, हमारे देश में भी खोली जा रही हैं। इसमें पूरा काला धन या हवाला का पैसा क्या किया जाता है? इन्वेस्ट किया जाता है। ठीक है, ये सब सरकार से, सरकार के टैक्स आदि से बचने के लिए किया जाता है। अब इसमें क्या होता है एग्जैक्टली? तो हमारे देश में हम तो देखते हैं कि हमारे देश में एफडीआई बहुत ज़्यादा आ रहा है, खा, खास करके 2020 में देखा जाए तो 2020 में अंकटाड की रिपोर्ट के हिसाब से कितना, अंकटाड की रिपोर्ट के हिसाब से एफडीआई प्राप्त करने वाले देशों में भारत पाँचवें नंबर पे था, चौंसठ बिलियन डॉलर का। कितना? चौंसठ बिलियन डॉलर का एफडीआई निवेश भारत सरकार को प्राप्त हुआ 2020 में। ठीक है, अब इसमें क्या है, अधिकांश बड़ा हिस्सा क्या हो जाता है, ना तो प्रत्यक्ष होता है ना ही विदेशी होता है। एफडीआई में जो आ रहा है पैसा, ना तो अधिका, अधिकांश पैसा क्या होता है, ना प्रत्यक्ष होता है ना विदेशी होता है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारे ही देश के लोग जो काला धन एकत्रित कर रहे हैं वो दूसरे देशों में क्या करते हैं, सेल कंपनियां खोलते हैं। कहाँ, कौन से देशों में? हेवन कंट्रीज में। कौन से देशों में? हेवन कंट्रीज में क्या खोलते हैं, सेल कंपनियां खोलते हैं। वहाँ वहाँ पे पैसा पहुँचाते हैं किसके माध्यम से? हवाला के माध्यम से। और वही पैसा वापस रोटेट होकर के एफडीआई के रूप में भारत में वापस आ जाता है। ठीक है, और वो जो पैसा रोटेट होके एफडीआई के रूप में भारत आएगा तो एक तरीके से क्या हो जाएगा, व्हाइट मनी हो जाएगी। पहले क्या था, वो ब्लैक मनी थी, अब वो क्या हो गई, व्हाइट मनी हुई। क्यों? क्योंकि वो सरकार के एक तरीके से एक चैनल से स्क्रूटनाइज होके आ रहा है, पास होके आ रहा है। ठीक है, तो क्या हुआ यहाँ पे एक तरीके से आपके ही देश का व्यक्ति बाहर की किसी अप, अपनी स्वयं की कंपनी में निवेश करता है, फिर उस कंपनी के माध्यम से वापस अपने देश की कंपनी में निवेश कर लेता है। ठीक है, तो ये क्या हुआ, ये पैसा ना तो विदेशी हुआ ना प्रत्यक्ष हुआ, ये पैसा देश के लोगों के द्वारा ही काला धन जो था उसको हमारे यहाँ पे इस तरीके से भेजा जा रहा है। ठीक है, 2017-18 में सरकार ने क्या किया, लगभग दो से ढाई लाख, लगभग ढाई लाख सेल कंपनियों को सरकार ने क्या किया था, बैन किया था, बंद किया था। ठीक है, अब दूसरा चुनौती क्या है, उत्पादकता की। उत्पादकता हमारे यहाँ पे निम्न है, क्यों? क्योंकि श्रम कौशल, श्रम शक्ति में कौशल का अभाव है। ठीक है, हमारे यहाँ कहने को क्या है, मानव है, पर उस वो मानव संसाधन में परिवर्तित नहीं हो पा रहा है। ठीक है, हमारे यहाँ पे मानव है, युवा वर्ग है, पैंसठ परसेंट आबादी लगभग कार्य, कार्यशील जनसंख्या है, लेकिन वो संसाधन युक्त नहीं है। ठीक है, उसमें किसी प्रकार का कौशल नहीं है। ठीक है, अगला है जटिल श्रम कानूनों की समस्या। जटिल श्रम कानूनों में क्या समस्या है, तो उद्योग द्वारा, उद्योगों द्वारा कर्मचारियों की छंटनी करने के पहले उन्नीस सौ सैंतालीस में औद्योगिक विवाद अधिनियम थे। ठीक है, अब यहाँ पे क्या क्या है, इस, इस चीज़ को समझो। कई सारे श्रम कानून ऐसे हैं जो इतने ज़्यादा जटिल हैं कि जो निजी क्षेत्र है उस पर काम नहीं कर पाता है। ठीक है, उनकी, उनकी, उनके वजह से। जैसे अब एक कानून क्या बना दिया गया कि आपको न्यूनतम मजदूरी इतनी देनी है, पहला चीज़। दूसरा चीज़ कि आप आठ घंटे से ज़्यादा काम नहीं करवा सकते हैं। तो अब इस, इस समय, इन सब की वजह से क्या होता है, उत्पादकता कम होती है। अब इस चीज़ से, इस चीज़ को निजी इस चीज़ से निजी क्षेत्र को ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। ठीक है, सार्वजनिक क्षेत्र में क्या है, तो सरकार को तो क्या है, इन चीज़ों से मतलब नहीं है उत्पादकता वगैरह से, पर निजी क्षेत्र को तो मतलब है। पर इस क्षेत्र, इस, इन कानूनों की वजह से क्या होता है, निजी क्षेत्र भी प्रभावित होता है। ठीक है, फिर अनुबंध श्रम अधिनियम हो गया कि आप इतने समय के पहले नहीं निकाल सकते हैं, अनुबंध कर लिया गया, बॉन्ड भरा लिया जाता है। ठीक है, दूसरी चीज़ क्या हो गई, ये औद्योगिक विवाद अधिनियम आदि हो गए। ठीक है, अगला है बिजली। अब बिजली की क्या है, एक तो अपर्याप्त उपलब्धता, दूसरा क्या है आउटेज होता है, यहाँ पे आउटरेज आएगा, ठीक है, आउटेज नहीं है, आउटेज मतलब क्या है, कटौती बहुत ज़्यादा होती है, ये चीज़ हो गई, ठीक है। अगला परिवहन सेवाएं बेहतर नहीं है, सड़क परिवहन रेलवे परिवहन दोनों ही बेहतर नहीं है। अब इसके लिए सरकार क्या प्रयास कर रही है, तो सरकार क्या कर रही है, सेपरेट फ्लाइट कॉरिडोर बना रही है, ठीक है। सेपरेट फ्लाइट कॉरिडोर मतलब अलग से मालवाहक जो पटरियां हैं वो बिछाई जा रही हैं, तो उसके लिए सरकार प्रयास है। सड़क परिवहन के लिए प्रयास है सरकार, औद्योगिक गलियारे बना रही है। इसके अलावा आपका जो 2000 से चालू हुआ था अटल जी की सरकार के टाइम से, आपका ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ और गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, वो भी चल ही रहा है, ठीक है। इसके अलावा क्या है आपके यहाँ पे मेन समस्या है नौकरशाही वाली समस्या, रेड टेपिज्म विद्यमान है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, फाइलें आगे बढ़ने देते हैं, प्रक्रियाओं में इतने इतनी देरी कर दी जाती है कि उद्योग लगाने में भी समस्या जाती है। इसके अलावा भूग्रहण संबंधी चुनौतियाँ हैं, भू अधिग्रहण नहीं हो पाता। अब जैसे उदाहरण के लिए यहाँ पे एक प्रोजेक्ट डिस्कस करते हैं हम, अभी जो प्रोजेक्ट चल रहा है बुलेट ट्रेन का प्रोजेक्ट, बुलेट ट्रेन का प्रोजेक्ट दो राज्यों में चलने वाला है, दो राज्यों की उसमें चल रहा है भूमि में, एक गुजरात है, दूसरा क्या आपका महाराष्ट्र है। अब ये प्रोजेक्ट गुजरात में बहुत ज़्यादा स्पीड से काम हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पे क्या है, पटरियाँ बिछना चालू हो गई हैं, काम अपने फुल पेस में चल रहा है। पर ये इसी प्रोजेक्ट का जो दूसरा पोर्शन महाराष्ट्र में है, वहाँ पे अभी तक काम चालू ही नहीं हुआ है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि वहाँ पे सरकारों ने क्या किया, भूमि अधिग्रहण ही नहीं कर पाई हैं, सरकारों ने अनिच्छा जताई, भूमि अधिग्रहण नहीं कर पाए, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या होती है भूमि अधिग्रहण में, कि आप जिनसे भूमि अधिग्रहण कर रहे हैं, जिनसे मतलब आप सीधी बात है किसानों से अधिग्रहण कर रहे होंगे, तो किसानों को आप उचित दाम नहीं देते हैं, ठीक है। किसानों को उचित दाम देने का मतलब क्या है, सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग के हिसाब से उनको मार्केट प्राइस मिलना चाहिए, पर सरकार के द्वारा मार्केट प्राइस नहीं दिया जाता है, तो मार्केट प्राइस देने की ना वजह से क्या होता है, ये क्या, ये मामले कहीं ना कहीं कोर्ट में अटक जाते हैं, ठीक है, तो प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ पाती है। इसके अलावा क्या है, वाणिज्यिक विवादों की समस्या, विभिन्न कंपनियों के मध्य क्या चल रहा है, विवाद चल रहा है। जैसे अभी आज की तारीख में संचार सेक्टर में विवाद चल रहा है, टेलीकॉम सेक्टर में, किनके मध्य, जियो और उसके राइवल्स जो हैं, जियो और उसके राइवल्स कौन है, राइवल्स कौन है उसके जियो के, एयरटेल और वोडा आइडिया, ठीक है, इनके बीच विवाद चल रहा है। अभी दूसरा दूसरा विवाद कहाँ चल रहा है, अमेजन और यहाँ की जो दूसरी वो हैं रिटेल कंपनियाँ हैं, उनके बीच विवाद चल रहा है। तो ये सब विवाद चलते रहते हैं, इससे क्या होता है, कहीं ना कहीं उद्योग धंधे प्रभावित होते हैं, ठीक है। तो ये सब क्या है, मेक इन इंडिया में चुनौतियां हैं। अब चलते हैं नव दूसरे प्रयास में। हमने क्या देखा, औद्योगिकरण के लिए सरकार क्या प्रयास कर रही है। इसमें पहला प्रयास हमने क्या देखा, मेक इन इंडिया, जिसको हमने कल के लेक्चर में भी और आज के लेक्चर में भी थोड़ा डिस्कस किया, जिसमें आज के लेक्चर में हमने मेक इन इंडिया की चुनौतियों को डिस्कस किया। अब चलते हैं दूसरे प्रयास में। दूसरा प्रयास क्या है, नई औद्योगिक नीति। नई औद्योगिक नीति कब लाई गई, 2018 में लाई गई, न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी, ठीक है। किसके द्वारा लाई गई, ministry of commerce and industries, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के द्वारा इसको लाया गया, ठीक है। जिसमें क्या किया गया है, राष्ट्रीय विनिर्माण नीति को इसके अंतर्गत क्या कर दिया गया है, समाहित कर दिया गया है।
इसके अलावा क्या किया लाया गया, नई रक्षा खरीद नीति, रक्षा खरीद नीति, ठीक है। इसमें क्या किया गया है, इसको मेक इन इंडिया के तहत पूरा जोर जोर दे के आगे बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है। इसमें एक जो बहुत अच्छी चीज़ की जा रही है वो है डिजाइन और विकसित तथा विनिर्माण, ठीक है, मतलब भारत में डिजाइन और विकसित तथा विनिर्माण, ठीक है। इसको सामान्य उसमें क्या बोला जाता है इंग्लिश में, आई I D M, ठीक है, इंडिजिनसली मतलब कि स्थानीय तौर पर भारत में design, developed and manufactured, I D M M बोला जाता है इसको, ठीक है। मतलब रक्षा उपकरणों को भारत में डिजाइन करना, भारत में ही मैन्युफैक्चर करने के लिए प्रयास किया जा रहा है, ठीक है। इसके लिए मेक इन इंडिया के तहत सरकार बहुत ज़्यादा प्रयास रहता है। इसमें अभी हाल के वर्षों में, पिछले चार पाँच वर्षों में खास करके देखा जाए तो प्राइवेट सेक्टर की इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ी है। रक्षा मैनु-, रक्षा उपकरणों के उसमें मैन्युफैक्चरिंग में, डिफेंस इक्विपमेंट के मैन्युफैक्चरिंग में, डिजाइन में बहुत ज़्यादा भागीदारी बढ़ाई गई, जिसमें आपका लार्सन एंड टर्बो, महिंद्रा, ठीक है, भा, भारत टेक करके कई सारी कंपनियां, छो-, छोटी बड़ी कंपनियां इसमें शामिल हो गई हैं, ठीक है, और विदेशी निवेश भी इसमें प्राप्त हो रहा है। अगला जो प्रयास कर रही सरकार वो है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना कब चालू हुई? 2015 में चालू हुई थी। इसके तहत सामान्य सा काम क्या किया जा रहा है, सरकार औद्योगिकरण को, नवाचार को, नवोन्मेष को बढ़ावा देने का प्रयास कर रही है। अब औद्योगिकरण, नवाचार और नव, नवोन्मेष को अगर आपको बढ़ाना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, लोगों को ऋण देना पड़ेगा, लोगों को वित्त उपलब्ध करवाना पड़ेगा। सरकार ने इसके लिए क्या किया, मुद्रा योजना लेके आई, ठीक है। मुद्रा योजना के तहत क्या कर रही सरकार, बैंकों के माध्यम से वित्त पोषण करने का प्रयास कर रही है। ये जो वित्त पोषण हो रहा है तीन स्तरों पे हो रहा है। पहला स्तर क्या है आपका, शिशु, दूसरा किशोर, तीसरा तरुण। शिशु स्तर जो है, जो शिशु ऋण दिया जाता है उसमें लगभग पचास हजार रुपये तक का ऋण दिया जाता है। किशोर में पचास हजार से लेकर के पाँच लाख रुपए तक का ऋण दिया जाता है। और आपका जो तरुण ऋण है उसमें क्या है, दस लाख रुपए तक का ऋण प्रदान किया जाता है, ठीक है। अगला जो प्रयास है सरकार का वो है स्टैंड अप इंडिया कार्यक्रम। स्टैंड अप इंडिया 2016 में चालू हुआ था, जो कि आर्थिक सशक्तिकरण, रोजगार सृजन और उद्यमशीलता को बढ़ावा देने के लिए था। मतलब सेम जो पॉइंट हमारे पुराने हैं वही उद्देश्य रहेंगे, रोजगार सृजन करना है, उद्यमशीलता को बढ़ाना है, सशक्तिकरण करना है। अब इसका जो लाभार्थी थे वो एकदम स्पेसिफिक लोग थे, एससी वर्ग, एसटी वर्ग और महिला वर्ग, ठीक है, ठीक है, अनुसूचित जाति, जनजाति और महिलाएं इसके लाभार्थी होंगे। जिसमें प्रावधान क्या किया गया कि 10 लाख रुपए तक का बैंक ऋण आपको प्रदान किया जाएगा स्टैंड अप इंडिया कार्यक्रम के तहत, ठीक है। इसके अलावा सरकार के द्वारा एक और कार्यक्रम चलाया गया, वो था स्टार्टअप इंडिया योजना, ठीक है। औद्योगिकरण को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने एक और प्रयास क्या किया, स्टार्टअप इंडिया 2016 में चलाया। उसका उद्देश्य क्या था आपका, वही कि नवाचार और स्टार्टअप के लिए एक अनुकूल माहौल तैयार करना, ठीक है, इकोसिस्टम का निर्माण करना। इसके तहत आपको बौद्धिक उसका संरक्षण करना पड़ेगा अधिकारों का, लोगों को, जनता को माहौल प्रदान करना पड़ेगा ताकि वो स्टार्टअप के अनुकूल एक व्यवस्था निर्मित हो सके, ठीक है। तो ये क्या था आपका पूरा सरकार का औद्योगिकरण के लिए प्रयास था, जिसमें हमने पहला प्रयास क्या देखा, मेक इन इंडिया, दूसरा नई औद्योगिक नीति, तीसरा नई रक्षा खरीद नीति, चौथा मुद्रा योजना, पांचवा स्टैंड अप योजना और छठा आपका स्टार्टअप योजना, ठीक है।
चलते हैं आपके आज के प्रश्न में। आज का प्रश्न आपका रहेगा पाँच नंबर में, जो कि पचास से साठ शब्द में आपको लिखना है कि औद्योगिकरण को बढ़ाने हेतु, औद्योगिकरण को बढ़ाने हेतु व्यापार सुगमता में सुधार संबंधी अपने सुझाव दीजिए। मतलब औद्योगिकरण बढ़ाने के लिए व्यापार सुगमता में क्या सुधार किए जाने चाहिए। ईज ऑफ डूइंग जो बिजनेस रिपोर्ट आती है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो बढ़ रहा है, ठीक है, नीति आयोग की भी रिपोर्ट है और वर्ल्ड बैंक की, की भी रिपोर्ट है वैश्विक स्तर पर, तो इसमें हम कैसे सुधार करें ताकि हमारे यहाँ पे औद्योगिकरण बढ़ सके, इस संबंध में अपने सुझाव दीजिए, ठीक है। तो आज का लेक्चर यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।